आज हम लोग रेस्टोरेशन देखने आए Mercedes W126 350 HDL का यह गाड़ी रिस्टोर हो रही है आप देख सकते हो उसका काम चालू है यह गाड़ी मेरे दोस्त ने लिए है इसका पूरा रेस्टोरेशन देखेंगे उसके बाद यह बन के आने वाली है एक मैने के अंदर होते हो तो गाइस यह पूरा रिस्टोर हो रहा है और इसको देखेंगे हम कि क्या क्या रेस्टोरेशन का काम अब तक होगा है और यह गाइस आल्मोस्ट सिक्स टू एक मांच हो गया है रिस्टोर होने ते यह डोर्स पे पूरा LED लगाया हुआ है देख सकते हों चारो तरफ LED है इसका कलर चेंज होगा यह ग्रीन नहीं रहेगा और मॉस्ट रेड होगा या फिर यल्यो या ब्लो होगा इसके इंडीर पर कॉमिनेशन आ जाएगा मॉस्ट इसकी लाइट पुदा नया दाला हुआ है जैसा कि कमपनी बोश की है यह पुरानी लाइट से अवे लेबल अभी बहुत कम मिलती है गाईज और यह देख सकते हैं इंजिन का पुरा काम हो रहा है जैसे कि आप देख सकते हैं इसका कास्के लिंग रिज जो की ब्लैक फिनिश में दिया यह भी काफी जबदस लग रहा है और काफी रिच लुग दे रहे कार जैसे कि आप देख सकते हैं पीछे से भी काफी जबदस पुरा डैशबूड पे चैसे कि यहां पर अब पूरा लेधर में है सिट भी आप देख सकते हो Kagrawi आप देख सकते हो लेधर किये जिसकते हो वडुन है tut पशेर किशा कि सकते हो गाइस यह कीश लगी विए कार की और इसके उपर आप देख सकते हो speedometer और यह काफी पुराना speedometer है तो हर एक details को बहुत बारिकी से देखा जा रहा है और restore किया जा रहा है काफी अच्छे से देख सकते हो पूरा restoration कर रहे है और उसके साथ speakers भी लगा रहे है तो यह नए speakers है guys उसको install किया जा रहा है यहाँ पर so guys आप देख सकते हो engine को पुरा खुला गया है और एक पार्ट को replace किया है original से ही so कोई भी पार duplicate नहीं है mercedes में और यह आप लोगों भी देख सकते हो mercedes का इसके अंदर engine में और यह जो restoration कर रहे है इनका नाम है SS automobile यह तुर्बे में है नवी मुंबाई में so बहुत अच्छा restoration करते है यह लोग so tires के मैक विल को भी change किया गया है इसमें करते हैं